दोस्तों अगर इस तरीके की लर्निंग करना चाहते हैं वो भी फ्री में, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके ज्वाइन करिएगा। दोस्तों आज बात करेंगे 14% का फॉल आया है। कितना आया है? 14% का फॉल। अभी मैं आपको दिखाऊंगा, अनएक्सपेक्टेड फॉल है। और मैं आपको बताऊंगा Nifty के लिए ये बहुत बड़ी बैड न्यूज है, क्योंकि Nifty को सबसे ज्यादा सपोर्ट करने वाला सेकेंड हाईएस्ट स्टॉक है रिलायंस इंडस्ट्री, और सबसे ज्यादा थर्ड वेटेज सेक्टर है ONGC, oil and gas sector. तो आप देखेंगे यहां पे इनके लिए बहुत अलार्मिंग इंडिकेशन आ चुके हैं। 3 से 4 बड़ी अपडेट है अमेरिका की तरफ से। 14% का क्रैश हुआ है। अमेरिका ने अपना डेटा भी रिलीज किया है, चाइना ने भी अपना डेटा रिलीज किया है, जो आपको पता होना चाहिए। तो थोड़ा सा कॉशियस रहने की जरूरत है इस पर्टिकुलर मार्केट में, क्योंकि यहां पे अमेरिका का जो क्रूड मार्केट है वो अचानक से कल रात को क्रैश हो गया, उसमें मोमेंटम ही नहीं आ रहा, लाइक उसमें कहीं से सस्टेनेबिलिटी नहीं आ रही, स्ट्रॉन्ग ग्रोथ नहीं आ रही। इवन देखिएगा ये भी नहीं आ रही कि डिमांड रिकवरी जैसी कोई अपडेट मिल रही हो, लाइक बिल्कुल भी कहीं से भी डिमांड रिकवरी जैसी अपडेट आपको देखने को नहीं मिल रही। Even other sector, commodity sector, metal sector, ये भी तेजी से गिरते चले जा रहे हैं इस अपडेट के बाद। तो अगर आप देखेंगे जो अपडेट है वो आपको पता होना चाहिए। अभी मैं 14% का फॉल भी आपको दिखाऊंगा, वीडियो में बने रहिएगा। तो सप्लाई बढ़ती चली जा रही है। अमेरिका जैसे देश में अगर सप्लाई बढ़ती चली जा रही है विंटर्स में, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि ओपेक ने भी अभी कट किया था और रशिया ने भी अभी कट किया था। तो आपको ये पता होना चाहिए कि अगर इतना ज़्यादा कट हो रहा है तो developed country, super power country world की, वो अगर डिमांड क्रिएट नहीं कर पा रही है तो अदर कंट्री का क्या होने वाला है ये आपको पता होना चाहिए। तो अगर आप देखेंगे crude oil prices fall 5%, 5% तो जस्ट 18 घंटे में गिरे, 14% अभी मैं आपको दिखाऊंगा। डिमांड का काफी बड़ा देखिएगा पैनिक यहां पे आपको देखने को मिल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं तो अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से जो फॉल आया है आप चेक आउट कर सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी, तो ये तेजी से आया है। इसका पहले क्या देखिएगा यहाँ पे कारण हुआ है ये बताते हैं। इन्वेंट्री बढ़ गई है, सप्लाई बढ़ गई है, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन अमेरिका में तेजी से कम हो रहा है। ये मैं उस कंट्री की बात कर रहा हूं जो super power in the world है, super power in the world है। अगर वहां पे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन नहीं आ रहा तो आपके एक्सपोर्ट हिट होंगे, आ, दुनिया के एक्सपोर्ट हिट होंगे, ग्लोबल जीडीपी हिट होगी और आपको पता है कि इसका ओवरऑल इंपैक्ट पूरे ग्लोबल मार्केट और इंडियन stock market पे भी देखने को मिलेगा। तो अगर आप देखेंगे जो क्रूड इन्वेंट्री है वो 3.6 मिलियन बैरल लास्ट वीक क्या हो गई, उससे बढ़ गई, while production held at record 13.2 million barrel per day according to data release by देखिएगा एनर्जी इंफॉर्मेशन एजेंसी। तो आप देख सकते हैं ये जो डेटा रिलीज हुआ है उसमें सप्लाई तेजी से बढ़ गई और उतना देखिएगा ज़्यादा डिमांड यूएस इकॉनमी में नहीं हो रहा, जो कि एक सुपर पावर है। और अगर आप देखेंगे ये बहुत कम देखा जाता है अमेरिका की तरफ से, जबकि विंटर सीजन शुरू हो गया है। फिर इसके बाद चाइना की तरफ देखिएगा जब रुख किया गया, जो सेकेंड लार्जेस्ट इकॉनमी है, तो वहां पे भी बताया गया कि यहाँ पे 2.8% से जो है यहाँ पे डिमांड है वो कम हो गई है। तो ये एक दूसरा बड़ा हिट कर गया मार्केट को ये इम्पैक्ट। और आपको पता है यहाँ ये टॉप कंट्री जो सबसे बड़े कंज्यूमर हैं, अगर ये डिमांड नहीं क्रिएट करेंगे तो आपको पता है फिर अदर कंट्रीज उतनी ज़्यादा डिमांड को सेट ऑफ नहीं कर पाएंगी। क्योंकि एक है लार्जेस्ट कंट्री, एक largest populated country, second largest populated country है, और दूसरी है सुपर पावर, सबसे डेवलप्ड नेशन है। तो आप देख सकते हैं चाइना की इकॉनमी काफ़ी तेज़ी से रीओपनिंग हो रही है, मेहनत कर रहे हैं, बट स्टिल डिमांड अभी तक नहीं क्रिएट कर पाए हैं बीच बीच में। और आप देख सकते हैं 14% तक देखिएगा ये फॉल आया है 15 दिनों में क्रूड में, ये आपके सामने है। लगातार कहीं सस्टेन नहीं हो रहा, कहीं भी सस्टेन नहीं हो रहा, सीधा क्रैश हो रहा है, सीधा क्रैश हो रहा है, आप देख सकते हो। जबकि इजराइल हमास वॉर पूरी तरीके से कंटिन्यू है, यहाँ पे पैनिक भी क्रिएट हुआ, 92 95 तक ये देखिएगा क्रूड के प्राइसेस भी गए, बट स्टिल अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कोई भी इंपैक्ट ज़्यादा टाइम तक सर्वाइव नहीं कर पाया। और क्रूड अगर इस तरीके से डाउन हो रहा है तो आप ये समझ लीजिए फिर सबसे ज़्यादा पैनिक आएगा यहाँ पे रिलायंस इंडस्ट्री पे। ये रिलायंस इंडस्ट्री के लिए बहुत बुरी खबर है। रिलायंस अगर डाउन होगा तो आपको पता है कि Nifty पे सीधा इंपैक्ट पड़ेगा। दूसरा देखिएगा ऑयल एंड गैस सेक्टर, अगर आप देखेंगे 11% का इसका वेटेज रहता है Nifty में, तो वो भी सीधा इंपैक्ट हो रहा है क्योंकि क्रूड क्रैश हुआ है। क्रूड क्रैश होता है तो उनके प्रॉफिट कम हो जाते हैं और विनफॉल टैक्स अभी भी ठीक ठाक है अगर आप देखेंगे तो। इससे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ने वाला है कंस्ट्रक्शन पे, मेटल पे, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स पे, इन पे इंपैक्ट पड़ने वाला है, जिसका आपको हीट इंडियन stock market में भी देखने को मिल सकता है। तो इसलिए बी कॉशियस। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.